हेलो एवरीवन, मैं सोनिया चहल, मैं आपका स्वागत करती हूं आपके अपने चैनल पर Rajasthan Adda247 पर। तो भाई सबसे पहले आपको हैप्पी होली आप सबको, ठीक है। होली है तो होली के रंग में रंग जाए तन से भी मन से भी, परंतु आपके जंतुओं को नहीं करना है तंग, क्योंकि उनको है केमिकल से एलर्जी, ठीक है। तो भाई without wasting time let me tell you the important thing, क्या कि आपको राजस्थान अड्डा क्या क्या चीज़ें देता है। आपको पता है महापैक आपको दिए जाते हैं। महापैक कितने सारे फायदे हैं जो मैं आपको बताती हूँ, जिसमें आपको क्या मिलता है, टेस्ट सीरीज मिलता है, मॉक टेस्ट मिलता है, रिकॉर्डेड वीडियोस मिलते हैं, आपकी डाउट सेशंस होते हैं, ठीक है। तो आपको करना क्या है, आपको सीधा सीधा क्या लगाना है भाई, कोड लगाना है वाई फोर फोर थ्री आर करके, जिससे आपको मिल जाता है कितना, सेवेंटीन सेवन परसेंट ऑफ मिल जाता है डायरेक्ट, ठीक है। तो भाई अपना टाइम वेस्ट ना करके सीधा अपने क्वेश्चन पे आते हैं। अपना पहला प्रश्न आज का क्या है कि blood is which type of tissue, आपका रक्त है किस प्रकार का ऊतक है। पहला कह रहा है कि एपिथेलियल है यानी कि उपकला ऊतक है। फिर कह रहा है कनेक्टिव टिश्यू है यानी कि सॉरी मसल टिश्यू है यानी कि मांसपेशियों का ऊतक है। फिर कह रहा है कनेक्टिव टिश्यू है यानी कि संयोजी ऊतक है। फिर कह रहे हैं नर्वस टिश्यू है यानी कि तंत्रिका तंत्रिका टिश्यू है। तो I am giving you ten second guys, ten second के अंदर मुझे ये चाहिए, क्या आंसर चाहिए। तो I am giving you ten seconds, please answer your question, answer please. तो देखो अगर ये आपका एपिथेलियल टिश्यू होता तो आपके बाहर होता, बाहर होता तो आपका एपिथेलियल तो मतलब ये नहीं है। अगर बात करूं मसल्स की तो क्या ये आपके किसी मसल में काम करता है? यहाँ यहाँ कहीं ऐसे ब्लड होता है क्या? ये मसल है, ये हाथ की, हाथ का ब्लड है, ये पैर का ब्लड है, है ना, ये सिर का ब्लड है, ये नेक का ब्लड है, ऐसा नहीं होता ना, यानी कि आपका ये मसल टिश्यू भी नहीं है। अगर मैं बात करूँ आपके सी ऑप्शन की, यानी कनेक्टिव टिश्यू की बात करूँ तो कनेक्टिव टिश्यू कौन से होते हैं? जो आपके संयोजी होते हैं, जो आपके क्या होते हैं, संयोजी होते हैं। तो यानी किसी चीज को जोड़ के रखते हैं, क्या करके रखते हैं, जोड़ के रखते हैं, तो आपके क्या हो जाते हैं, ब्लड कनेक्टिव टिश्यू हो जाता है। वहीं पे आपका डी ऑप्शन है नर्वस सिस्टम टिश्यू, ये तंत्रिका तंत्र का भाग है नहीं, ये तंत्रिका तंत्र का भी कोई भाग नहीं है। तो आपका ब्लड किस तरह का हो जाता है, आपका कनेक्टिव टिश्यू हो जाता है। सी आंसर आपका क्या हो जाता है यहाँ पे, करेक्ट हो जाता है।
अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं कि mycoplasma are different from other bacteria by कि presence of chitin in cell wall, presence of teichoic acid in cell wall, फिर कह रहे हैं presence of lipoprotein in cell wall, यानी absence of cell wall itself. यानी ये क्या कह रहा है कि आपका माइकोप्लाज्मा जो बैक्टीरिया होता है ना वो दूसरे बैक्टीरिया से किस तरह से डिफरेंट है। ये पहला कह रहा है कि भाई उसकी सेल वॉल के अंदर होता है काइटिन, कोशिका भित्ति के अंदर, फिर कह रहा है कि उसके अंदर टिक्नोइक एसिड होता है, फिर कह रहा है कि उसके अंदर लिपोप्रोटीनस होता है, फिर कह रहा है कि सेल वॉल ही नहीं होती है। तो आप मुझे बताएं कि आपका किस तरह से माइकोप्लाज्मा अलग होता है दूसरे बैक्टीरिया से, जल्दी बताएं, जल्दी बताएं। You are having five second left. ऐसा आप जल्दी बताएं क्या क्यों होता है भैया ऐसा। तो देखो माइकोप्लाज्मा के बारे में जान लेते हैं। माइकोप्लाज्मा पहली चीज तो ये जिसको आप P P L O M L O के नाम से भी जानते हो, जिसको क्या कहा जाता है, जोकर ऑफ मोनेरा किंगडम। क्यों कहा जाता है इसको जोकर ऑफ मोनेरा किंगडम? क्योंकि ये आपका क्या नहीं करता है, ऐसे शेप बदलता रहता है, शेप बदलता रहता है, फिक्स शेप नहीं होती है इसकी कोई, ठीक है। तो क्यों होती है वो? क्योंकि सेल वॉल आपकी एब्सेंट होती है, सेल वॉल आपकी एब्सेंट होती है, तो इस वजह से माइकोप्लाज्मा क्या है, दूसरे बैक्टीरिया से डिफरेंट होता है, अलग होता है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं कि प्लाज्मा और सीरम के अंदर क्या डिफरेंस है। प्लाज्मा और सीरम के अंदर क्या डिफरेंस है? कि कह रहा है कि डज नॉट कंटेन फाइब्रिनोजन, फिर कह रहा है हैज मोर वाटर, फिर कह रहा है कि कंटेन फाइब्रोजन, फिर कह रहा है कि कंटेन आयरन। तो जल्दी बताएं कि प्लाज्मा में ऐसी क्या चीजें हैं जो सीरम के अंदर नहीं है या है, जल्दी बताएं, जल्दी बताएं।
तो देखो प्लाज्मा में क्या होता है, देखो प्लाज्मा एक ऐसा कंटेंट होता है जो आपका पूरा लिक्विड पोर्शन होता है ब्लड का, जिसके अंदर फाइब्रिनोजन होता है, जिसकी वजह से आपके खून का थक्का बनता है, कोग्यूलेशन होती है। क्या होती है आपकी? कोग्यूलेशन होती है। वहीं पे सीरम की वजह से ऐसा कुछ भी आपका नहीं होता है, तो आपका सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न आपका क्या है? आपका अगला प्रश्न है कि new methylene blue reagent is used for staining which of blood cell, यानी कि न्यू मिथाइलिन ब्लू रिएजेंट का हम इस्तेमाल कौन से ब्लड सेल्स को कलर करने के लिए उपयोग करते हैं। पहला कह रहा है रेटिकुलोइड्स के कलर करने में, फिर प्लेटलेट्स को कलर करने में, फिर आपके डब्ल्यूबीसी को कलर करने में, या फिर आपके हेंस बॉडी को कलर करने में। तो जल्दी बताएं किस चीज को कलर करने के लिए आपका मिथाइल ब्लू रिएजेंट का इस्तेमाल होता है। तो देखो अगर हम मिथाइल ब्लू की बात करें तो वो आपका किस चीज़ के लिए होता है, किस चीज़ के लिए होता है भैया? आपके रेटिकुलोइड्स को लिए होता है। यानी जब आपको चेक करने होते हैं रेटिकुलोइड्स को, उस समय पर आप क्या करते हैं, न्यू मिथाइलिन ब्लू रिएजेंट का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, ओके। अगले प्रश्न पर चलते हैं कि Gram staining was introduced by which scientist. ये आपको ग्राम नेगेटिव पॉजिटिव ये सब चलता है ना, ऐसे ही आपके ग्राम स्टेनिंग भी होती है, जिसमें अगर कलर दिया तो पॉजिटिव, नहीं दिया तो नेगेटिव। तो ग्राम स्टेनिंग किसने किया था आपका? अल्फ्रेड ग्राम ने या क्रिस्टियन ग्राम ने, रॉबर्ट कुक ने या लुइस पास्चर ने? जल्दी बताएं किन्होंने आपकी ग्राम स्टेनिंग को दिया था भाई, अपने नाम पे ही दिया था। चलो इतनी भी हिंट दे देती हूँ, इतनी भी हिंट दे देती हूँ कि आपका अपने नाम पे दिया था, ये सीडी तो नहीं है, खुद के नाम पे दिया था इन्होंने भैया। जल्दी बताओ, दस सेकंड है आपके पास आंसर करने के लिए।
तो देखो आपको ये देने वाले नाम ये थे आपके क्रिस्टियन ग्राम। वाह क्या शायरी बनाई है। बताने वाले ग्राम स्टेनिंग को कौन थे आपके? क्रिस्टियन ग्राम थे, यानी कि बी ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न क्या है कि जब आपका डब्ल्यूबीसी को आप मैनुअली काउंट करते हो कैसे? टक्स रिएजेंट से, तो आपका ब्लड जो है किस रेशो में डाइल्यूट करते हैं? किस रेशो में ब्लड डाइल्यूट करते हैं? पहला वन बाई ट्वेंटी की रेशो में, फिर वन फिफ्टी की रेशो में, फिर वन हंड्रेड की रेशो में, या वन टू हंड्रेड की रेशो में। जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। इतना बता देती हूँ वन फिफ्टी और वन ट्वेंटी के बीच में होगा, क्योंकि इतनी डाइल्यूशन नहीं करेंगे कि हंड्रेड में डाइल्यूट कर देंगे फिर ढूंढेंगे क्या, तैर के तैर के ढूंढेंगे डब्ल्यूबीसी को फिर। तो देखो आपकी 120 रेशियो जो है इधर करेक्ट आंसर हो जाएगी। आप कितने में करते हो डाइल्यूशन? आप डब्ल्यूबीसी का कितने में करते हो? वन रेशियो ट्वेंटी में करते हो। कितने में करते हो? वन रेशियो ट्वेंटी में करते हो भैया। तो अगले प्रश्न की तरफ बढ़ लेते हैं। अगला प्रश्न क्या है कि the end point of purine metabolism is, कि आपकी प्यूरिन चयापचय, आपको पता है ना दो तरह की होती है आपकी प्यूरिन और पायरिमिडीन। इसमें प्यूरिन जो है आपकी डाइजेस्ट होके लास्ट में क्या बनाती है? यूरिया बनाती है, कैरेटिन बनाती है, यूरिक एसिड बनाती है, अमोनिया बनाती है। क्या बनाती है भैया आपका? जल्दी बताओ। ऐसे आप सबके सब। चलो कैरेटिन नहीं बनाती है, इतना बता देती हूँ, कैरेटिन नहीं बनाती, अमोनिया भी नहीं बनाती।
इससे ज्यादा हिंट क्या चाहिए अब तो बता दो। कहते ये क्या हुआ मैडम, यूरिया और यूरिक एसिड में कंफ्यूज कर दिया, पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? यूरिक एसिड हो जाएगा। क्या हो जाएगा? यूरिक एसिड हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्या है भैया आपका? Which of the following chemical test differentiate between Staphylococcus and Streptococcus? देखो दो अलग अलग बैक्टीरिया, ये स्टेफिलो वो है स्ट्रेप्टो, कौन सा टेस्ट जो दोनों के बीच में अलग अलग अंतर बताता है? पहला है कोगुलेज टेस्ट, फिर कह रहा है कैटालेज टेस्ट, फिर कह रहा है यूरेज टेस्ट, फिर कह रहा है ऑक्सीडेज टेस्ट। कौन सा टेस्ट होता है जो आप इन दो के बीच में डिफ्रेंशिएट कर पाते हो? अगर ये नहीं बताओगे तो आप lab assistant में क्या करोगे, है ना? तो ये तो आपको पढ़ना पड़ेगा। तो देखो दोनों के बीच डिफ्रेंशिएट करने के लिए आपका ऑक्सीडेज टेस्ट का इस्तेमाल होता है, ऑक्सीडेज टेस्ट का इस्तेमाल होता है या कैटालेज टेस्ट का इस्तेमाल होता है। इसमें बता लो, अब इतना बता दिया है कि इन दो में से होता है कैटालेज या ऑक्सीडेज। तो देखो अगर हम बात करें स्ट्रेप्टो स्टाइफलो की है तो हम मेन करते हैं कैटालेज टेस्ट, यानी कैटालिस्ट टेस्ट करेंगे हम, जो जिसके साथ जैसे रिएक्शन कर देगा वैसे हम पता कर लेंगे आपका कौन से वाला है। तो आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? इधर आपका बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। कौन से वाला? बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न क्या है कि इनमें से कौन सी ऐसी हीमोग्लोबिन है जो आपकी प्लेसेंटा को क्रॉस कर सकती है? And this makes it's a very important question, question, question. भाई इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, जैसे भी आप बोलना चाहो जिस भी स्टाइल में, पर लिख लो क्या है, इंपॉर्टेंट है। कैसे इंपॉर्टेंट है कि प्लेसेंटो का क्रॉस करने वाली, उसको क्रॉस करने वाली, उसको पार करने वाली इकलौती हीमोग्लोबिन कौन सी है? इम्यूनोग्लोबिन। आपका immunoglobulin A, immunoglobulin D, immunoglobulin G, immunoglobulin M. सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भैया ये, जल्दी से बताओ क्या है ये, इसका answer. G for girl, girl करती धमाल, मैंने ऑप्शन ही बता दिया।
ऑप्शन ही बता दिया, यानी जी फॉर गर्ल करती धमाल, तो धमाल कर देगी आपकी इम्यूनोग्लोबिन जी। कौन सी? इम्यूनोग्लोबिन जी कर देगी आपका। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? आईजीजी हो जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न क्या है कि all of the following are function of blood except one, यानी कि आपके ब्लड का फंक्शन है एक को छोड़ के, वो कौन सा है कि हार्मोन प्रोडक्शन, आपका बफर सिस्टम, या फिर आपका क्या ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट, या फिर न्यूट्रिएंट अब्जॉर्प्शन। जल्दी बताएं आपका ब्लड का कौन सा होता है और आपका ब्लड का कौन सा नहीं होता है। एक ही बता दे कौन सा नहीं होता है, बाकी तो हमको पता चली जाना है। तो देखो ब्लड के फंक्शंस हमारे क्या क्या होते हैं। देखो कितना समय दे रही हूँ फिर भी आप आंसर नहीं कर रहे, कितना समय हम आपको दे रही हूँ फिर भी नहीं कर रहे। चलो कोई बात नहीं, एनीवेज आगे चलते हैं। ब्लड जो है आपका बफर हार्मोन प्रोड्यूस करता है, कोई नहीं करता, तो यानी ये वाला ही आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। बफर सिस्टम तो है ही, बफर सिस्टम तो है, पीएच मेंटेन करके रखती है। अगर ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट की बात करूँ तो आरबीसी करती है। न्यूट्रिएंट अब्जॉर्प्शन ब्लड के थ्रू ही तो सारा डाइजेशन कंप्लीट हो जाता है आपका। आगे चलते हैं, which of the following test is used to detect and determine syphilis. आपका सिफिलिस होती है उसके लिए कौन सा टेस्ट होता है भैया? पहला आपका है एसोट, फिर पहले आपका क्या है एसोट है, फिर आपका आरए फैक्टर है, फिर आपका आरए फैक्टर है, फिर आपका अरे पागल ही हो गया ये, फिर आपका ऑक्सी अरे फिर आपका आरए फैक्टर है, फिर आपका सीआरपीसी है, फिर आपका वीडीआरएल है। कौन सा टेस्ट होता है आपका सिफिलिस के लिए? सिफिलिस के लिए कौन सा टेस्ट होता है आपका, जरा जल्दी बताएं।
तो देखो आपका जो सिफिलिस के लिए टेस्ट हो जाता है वो हो जाता है डी ऑप्शन, यानी कि वीडीआरएल हो जाएगा आपका। क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन? वीडीआरएल आपका सही आंसर हो जाएगा। कल मुझे आप क्या बताने वाले हो इसकी फुल फॉर्म, इन टेस्ट की फुल फॉर्म, और ये आपके लिए क्या है, होमवर्क। ठीक है, आगे चलते हैं। आगे क्या है आपका, देखो which of the following major cation found in extra cellular fluid, यानी कि इनमें से कौन सा ऐसा केटाइन है जो आपका एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड के अंदर मिलता है। पहला है आपका सोडियम, फिर आपका है पोटाशियम, फिर मैग्नीशियम, फिर आपका जिंक। जल्दी बताएं कौन सा होगा आपका वो भैया, जल्दी बताओ कौन सा होगा। ओके, तो आपका सही ऑप्शन कौन सा हो जाएगा भाई, सोडियम वाला हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? सोडियम हो जाएगा। सोडियम एक ऐसा आपका कैटायन होता है जो आपका एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड के अंदर पाया जाता है। ठीक है, तो अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। आपका अगला क्वेश्चन क्या है भैया कि immunoglobulin are which type of protein in nature, कि जो आपके प्रोटीन्स होते हैं इम्यूनोग्लोबुलिन, अभी मैंने आपका बताया था आई आईजीजी जो होता है प्लेसेंटा को क्रॉस कर जाता है। अब इसने उसी के बारे में पूछा है कि वो किस प्रकार का प्रोटीन है, किस टाइप का प्रोटीन है। तो पहला आपका है अल्फा ग्लोबुलिन, फिर आपका है बीटा ग्लोबुलिन, फिर आपका है गामा ग्लोबुलिन, फिर आपका है डेल्टा ग्लोबुलिन। जल्दी बताओ कौन सा तरह का होता है भैया ये।
तो देखो आपका गामा ग्लोबुलिन ऐसा होता है जो प्रोटीनियस नेचर का होता है। कौन सा होता है आपका गामा ग्लोबुलिन? ऐसा होता है जो आपके इम्यूनोग्लोबुलिन्स को बनाता है, ठीक है। प्रोटीनियस है, प्रोटीनियस के भी आगे डिफरेंट पार्ट है, तो आपका गामा जो हो जाता है करेक्ट आंसर हो जाता है इधर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि एंट्रोबायस वर्मिकुलरिस जो आपका होता है उसको हम और किस नाम से जानते हैं। मैंने एक बार आपकी क्लास में इसके इनके सबके कॉमन नेम बताए थे, तो मैंने बताया था आपका एंट्रोबायस वर्मिकुलरिस किसका है, पिनवॉर्म का होता है। ये मैं ऑलरेडी करा चुकी हूँ, बट क्वेश्चन थोड़ा बदल दिया है। नेक्स्ट है कि which of the following hormone directly regulate blood glucose level, कि इनमें से आपके ग्लूकोज लेवल को डायरेक्ट कौन सा जो है कंट्रोल करके रखता है। तो आप सबको पता है कौन सा होगा भैया, यहाँ पे कौन सा हो सकता है, सोचो। सीधी सी बात है, ग्लूकोज की बात कर रहे होंगे तो आपकी इंसुलिन होगी, इंसुलिन होगा, तो आपका डी ऑप्शन जो है यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं कि which of the following anticoagulant tube need to collect sample of H B A one C, ठीक है। तो भाई कौन सा है ऐसा जिसके अंदर हम एंटीकोगुलेंट की क्या करते हैं, एंटीकोगुलेंट ट्यूब में क्या करते हैं, आपका ब्लड सैंपल जो है लेते हैं, वो भी कौन से वाला, H B A one C वाला। पहला आपका क्या है, सोडियम फ्लोराइड है, फिर ई डी टी ए है, फिर हेपेरिन, फिर आपका सोडियम साइट्रेट। जल्दी बताओ। तो देखो आपकी सीधी सी बात है, तो याद रखना है ई डी टी ए हो जाता है, ई डी टी ए आपका करेक्ट आंसर ई डी टी ए हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि which of the following parasite doesn't develop a cystic stage, cystic stage जिसके अंदर नहीं बनती है। पहला है जायरेडिया लैम्बिया, फिर आपका एंटमीबा हिस्टोलिटिका, फिर आपका एंट्रोवाइस वर्मिकुलरिस वही पिनवॉर्म, या फिर आपका ट्राइकोमोनास वेजाइनलिस। जल्दी बताओ। तो देखो आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे, ट्राइकोमोनास वेजिनलिसिस आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके अंदर आपकी कोई भी सिस्टिक स्टेज नहीं बनती है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न क्या है कि a blood donor who recently diagnosis positive H B S A G should be deferred और how long, यानी कि एक रक्तदाता जिसका हाल ही सकारात्मक में H, H B S A G का निदान हुआ है, वो कब आपका छोड़ा जाना चाहिए, रिलीज किया जाना चाहिए। कह रहा है कि परमानेंटली कभी भी, ठीक है, आपका फॉर थ्री मंथ, तीन मंथ के लिए, फिर कह रहा है कि छः मंथ के बाद, फिर आपका एक साल के लिए। जल्दी बताओ। देखो अगर ऐसा कोई केस आता है आपका तो वो आपका हमेशा लाइक परमानेंटली ही एफर्ट रहता है, परमानेंटली ही डेफर्ड रहता है, तो आपका ए ऑप्शन जो है सही हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, यानी वो परमानेंटली डेफर्ड होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है, which of the following is bad cholesterol. इनमें से बैड कोलेस्ट्रॉल कौन सी होती है? कोलेस्ट्रॉल, ट्राइग्लिसराइड, आपकी एचडीएल और आपकी एलडीएल। जल्दी बताएं आपकी बैड कोलेस्ट्रॉल कौन सी होती है। उफ। तो देखो आपकी एलडीएल जो है आपकी बैड कोलेस्ट्रॉल होती है। कौन सी होती है? एलडीएल आपकी बैड कोलेस्ट्रॉल होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि which of the following test is used to differentiate Staphylococcus aureus और स्टेफिलोकोकस स्पीशीज। याद रखना अब की बार इसने क्या चेंज कर दिया है, पहले सिर्फ यहां तक था, अब की बार जीनस भी साथ में दिया है, और इसकी बात की है और आपकी स्पीशीज की बात की है, तो उसके लिए आपका वही सेम टेस्ट हो जाएगा इस्तेमाल, आपका कैटालिसिस हो जाएगा। क्या हो जाएगा? कैटालिसिस हो जाएगा। डजेंट मैटर आपकी स्पीशीज सेम है या डिफरेंट, अगर स्ट्रेप्टोकाइकस एक है, जीनस सेम है, तो टेस्ट भी एक होगा। तो भाई भूलना नहीं है आपको क्या कि वीडियो को क्या करना है, लाइक करना है, कमेंट करना है, शेयर करना है और शेयर भी करना है। और आप सबको होली की बहुत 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 ही ज्यादा शुभकामनाएं। हैप्पी होली गाइस। होली है, रंग जाओ पढ़ाई के रंग में, तन से मन से धन से हर तरीके से, ठीक है। अभी के लिए इतना ही, फिर हम मिलेंगे आपको दो बजे डेली Rajasthan Adda247 पर। तब तक के लिए अलविदा, bye bye, tata, have a nice day.